अपने मलाई खाने के लिए बेचेन हैं वो गरीब से उनको कोई लेना देना नहीं है मैं दावे के साथ कहता हूँ कि उनका जैसा रहनसान है विहार में किसी राज़कुमार का रहनसान नहीं है वो संघर्स का रास्ता चुने हैं तो मंत्री पत देने में उनको सर्म आ रही है और वो अपने आपको गौर्बानवित महसूस कर रहे हैं जिन पिछरा दलित अत पिछरा इन लोग की वकालत करते हैं हैं उनके लिए एक काम भी नहीं किये हैं कितना दीन मंत्री मंडल में वो अपने कारजाला में जागर के बैठ हैं क्या भी सरकार में बदलनी चाहिए हैं। सबसे पहले तो आज मेरी पार्टी बिहार में सबसे बड़ी पार्टी बनी है कुछ लोग मुगालते में थे, जबकि वो लरे जादे थे, हम कम लर करके अधिक सफलता प्राप्त किये थे, और तीन हमारे पुराने मित्र जो भी आईपी के संबल पर लरे थे, उनकी घर वापसी कल साम में हुई है, मैं आप सबों को और बिहार की जनता को सभी लोगों को ब नितिक्ता के आधार पर उनको इस्तिद्फादे दना चाहिए, उनको अब मेले नहीं है, उनको चुने हैं, मंत्री पद देने में उनको सर्म आ रही है और वह अपने आपको गौरवान्वित महसूस कर रहा है संघर्ष तो होगा सरकों पर मंत्री रहते हुए जनता को ठगने का काम कर रहे हैं गुम्रा करने का काम कर रहे हैं ये काम नहीं चलेगा उनको नतिकता के नाम पर इस्तिफा देना चाहिए और संघर्ष करें बीजेपी बढ़ खास्की की मांग करेंगे मुख्यमंत्री से उनका समय पूरे हैं वैसे भी कैसे मंत्री हैं सो दखे रहे हैं आप एक दिन सदर में नजबाब दिये हैं मचवारा भाई के लिए कल्यानकारी योजनाएं लंबित परा हुआ है उसको नहीं लागो किये हैं वो अपने कारजाला में जाकर के बैठे हैं एक दिन ने वो अपने मलाई खाने के लिए बेचेन है वो गरीब से उनको कोई लेना देना नहीं है मैं दावे के साथ कहता हूं कि उनका जैसा रहंसान है विहार में किसी राजकुमार का रहंसान नहीं है वो गरीब को ना गरीब के हैं गरीब के लिए किये हैं एक काम बता दें लगवाग डियर साल से वो मंत्री है पुतला नहीं वहां रजवरा में हिंदू बहुत संख्यक के साथ अत्याचार हुआ है अन्याय हुआ है इसकी जांच होनी चाहिए और दोसी पर अभिलंब कानूनी कारवाई होनी चाहिए यह पुतला फूक रहे हैं यह गलत है आपस में नहीं होना चाहिए मानिय गिर्राज जी रजवरा का जो मुद्धा उठाया है रजवरा में जो बहुत संक्यक समाज पर हिंदू समाज पर अत्याचारा नहीं हुआ है इसके लिए गिर्राज सिंग बुले है और उनका अगर कोई पुतला जलाएं हैं उनके बुद्धी पर तरस है